कंप्यूटर बेसिक कोर्स का ये वीडियो नंबर 20 है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको typing करना बिल्कुल शुरू से सिखाने वाला हूँ। बिल्कुल शुरू से typing सीखने के लिए आपको कीबोर्ड के बारे में भी पता होना चाहिए। साथ ही साथ कीबोर्ड को हम लोग किस तरीके से चलाते हैं, कौन सी उंगलियां कहां पर रखनी पड़ती है, किस उंगली से कौन सा बटन दबाना पड़ता है, इसके साथ साथ कीबोर्ड के बारे में और भी जानकारियां आपको पता होनी चाहिए, तभी जो है आप अच्छे से typing सीख पाओगे और जल्दी से अपनी typing speed भी बढ़ा पाओगे। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग जो है typing करने के लिए जो भी कीबोर्ड में ज़रूरी चीज़ें होती हैं उसे सबसे पहले सीखेंगे और ये पहली क्लास होगी। इसके बाद भी typing के ऊपर 2 से 3 वीडियो और आएंगे जिसमें मैं आपको typing करने के और भी कुछ डिटेल जानकारी दूंगा। अगर आप जो है इन वीडियो को शुरू से देखते हो, यानी पहली क्लास से लेकर के जितने भी typing के ऊपर वीडियो आने वाले हैं, अगर आप उन सभी को बारी बारी से देख लेते हो तो यकीन मानिए आप जो है typing जो है बिल्कुल शुरू से एकदम आसान तरीके से सीख जाओगे और ज़्यादा नहीं, बस 10 से 15 ही दिन में आपकी स्पीड जो है 20 से 25 की हो जाएगी।
तो दोस्तों अभी जो है आप सभी के सामने मैंने एक कीबोर्ड यहाँ पर रखा हुआ है। इसी कीबोर्ड की जो बेसिक जानकारियाँ होती हैं, जो कि शुरुआती दिनों में typing सीखते वक्त आपको ये जानकारियाँ ज़रूर पता होनी चाहिए। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको यही कीबोर्ड की बेसिक जानकारी देने वाला हूँ, जो कि कहीं ना कहीं typing करते वक्त आपको ये जानकारियाँ अगर पता चल जाएँ तो आप जो है जल्दी से जो है typing सीख जाओगे। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करिए ताकि उनका भी फ़ायदा हो सके। और चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, आइए हम लोग जो फटाफट से सारी डिटेल को यहाँ पर बारी बारी से जो है जान लेते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो हम लोग बात करते हैं ये जो बीच वाला बटन होता है इसको क्या बोलते हैं। देखिए A S D F G H J K L semicolon, ये जो होते हैं ना, ये बीच वाले बटन, इसको होम रो बोला जाता है। होम रो, ये बीच का बटन होता है, इसको होम रो बोला जाता है। और होम रो की पट्टी पर आप देख सकते हो F वाले पर यहाँ पर एक थोड़ा सा उभरा हुआ रहता है और यहाँ पर J वाले पर, ठीक है, J पे भी थोड़ा सा उभरा होगा। आप अपने कीबोर्ड में देखिए वहाँ पर दिखाएगा, ठीक है। अगर आपको यहाँ पर समझ में नहीं आ रहा होगा तो यहाँ पर देखिए एक उभरा होगा और F पे भी उभरा हुआ होगा। ये उभरा हुआ दोस्तों आखिर क्यों है? ये उभरा हुआ इसलिए है क्योंकि हमारी ये जो दो उंगलियाँ होती है ना, हमको यहीं पर रखना होता है, ठीक है, ये दोनों उंगलियाँ। इसके बाद ये वाला इधर रहता है, इसके बाद ये वाला इधर, ये वाला इधर, यानी A S D F, ठीक है। ये हमारा हो गया पहला वाला हाथ का चारों फिंगर इधर हो गया, ठीक है। अब बात है इसकी, तो अब इसमें J K L semicolon, देखिए सेमीकॉलन इसको बोला जाता है। इस पे इस पे, इस पे, और ये GH ये बीच में छूटा हुआ रहता है, ठीक है। GH पे आपको नहीं प्रेस करना है। और ये इसलिए उभरा हुआ दोस्तों रहता है क्योंकि जब हम ऊपर की साइड में उंगली प्रेस करेंगे तो फिर ला करके हम होम पे रख देते हैं, और ऐसे में अगर हमको तो कीबोर्ड में देखना नहीं होता है, जब हम typing करना सीख जाएंगे तो हमको कीबोर्ड में नहीं देखना होता, हमको कंप्यूटर में देखना होता है। तो ये जो उभरी हुई लाइनें रहती हैं ना, ये हमको बताती हैं कि हमारे जब हाथ में दरदराती हैं तो हमको लगता है कि हाँ हम लोग होम रो पे आ गए हैं, अभी हम लोग सही जगह पर आ गए हैं, ठीक है। तो आपको अपनी उंगलियों को इसी तरीके से रखना है जैसे मैंने रखा हुआ है, ठीक है। आपको देखिए ASDF और इसके बाद JKL semicolon, इस तरीके से रखना है। आप सबसे पहले बात कर लेते हैं ये दोनों अंगूठे किस काम के हैं, ठीक है। तो देखिए काफ़ी सारे लोग जो है इसका भी जो है स्पेस बटन का इस्तेमाल करते हैं, इससे भी प्रेस करते हैं स्पेस बटन, और काफ़ी सारे लोग इससे भी प्रेस करते हैं, ठीक है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा सिर्फ आप इससे ही प्रेस करिए, राइट साइड वाले से। राइट साइड वाले से प्रेस करने से क्या होगा फ़ायदा कि बार बार आप जो है इधर इधर से करोगे तो आप डिस्टर्ब हो जाओगे। डिस्टर्ब नहीं होना है आपको, इसका बिल्कुल भी इस्तेमाल ही नहीं करना है। इतना समझ लीजिए कि ये जो अंगूठा है ना, इसका इस्तेमाल ही मत करिए आप, सिर्फ 9 अंगुलियों का ये कह सकते हो कि आपको इस्तेमाल करना है, ASDF, इसके बाद जो है JKL semicolon space, ठीक है। अब आपको क्या करना है, होम रो हमने समझ लिया, होम रो में ये सारी चीज़ें आ गई, हमने तो इतना प्रेस कर लिया ASDF, ठीक है, JKL semicolon. अभी देखिए इधर से ये जो ये वाली चार उंगलियां हैं, इधर से हम G को प्रेस करते हैं और इधर से जो है हम H को प्रेस करते हैं, ठीक है। ये नहीं कि H इधर से ही प्रेस करने लगे, ऐसा नहीं, ठीक है। आपको ये चीज़ समझनी है कि G तक हमको बस जाना है, इसमें कहाँ तक जाना है, G तक, और इसमें जो है H तक, इसमें जो है H तक जाना है। इस तरीके से हमको इस जाना है, ठीक है। यहाँ ले जाने के बाद फिर हमको यहाँ पर आ जाना है, इसको यहाँ पर ले जाने के बाद यहाँ पर आ जाना है, इतना आपको समझना है, ठीक है। तो देखिए होम रो तो हमने समझ लिया। अब इसी के जस्ट ऊपर ये है ना, इसको जो है टॉप रो बोला जाता है, टॉप रो बोल सकते हो या अपर रो बोल सकते हो, ठीक है। टॉप रो, ये टॉप इसी होम रो के जस्ट ऊपर होती है, इसलिए इसको जो है टॉप रो बोला जाता है। और इसमें भी जो है हम लोग ये वाली उंगली से इसको प्रेस करते हैं, ये वाली से इसको प्रेस करते हैं, ये वाली से इसको प्रेस करते हैं, ये वाली से इसको, ठीक है। और ये जो चार उंगलियां हैं इसे UIOP, UIOP, ठीक है। लेकिन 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 आपको यहाँ पर बात ध्यान देनी है कि जब हम लोग जो है ये नहीं कि यहाँ पर typing कर रहे हैं तो अब हमको ऊपर की जरूरत पड़ेगी तो हम ऊपर हाथ कर लेंगे, बिल्कुल नहीं, हमको यहीं पर रखना है और यहाँ से इस तरीके से प्रेस करना है, फिर यहाँ जाना है। जैसे हमको are press करना है तो हम F वाले पर रहेंगे, are press करेंगे धड़ाक से, इसके बाद यहीं पर आ जाएंगे। अगर ई प्रेस करना होगा तो हम इस तरीके से जाएंगे, ई प्रेस करेंगे, इसके बाद यहाँ आ जाएंगे। क्यू प्रेस, W press करना है तो यहाँ पर क्लिक कर देंगे, फिर यहाँ आ जाएंगे। या इसके बाद क्यू प्रेस करना है तो ये जो हमारी तर्जनी उंगली है सबसे लास्ट वाली, इसको उस पर लेके जाएंगे, फिर यहाँ आ जाएंगे, ठीक है। इतना समझ में आ रहा है आपको? आपको सब चीज़ें समझ में आएंगी, बस वीडियो में आप पूरा लास्ट तक बने रहे। और जो मैं तरीका बता रहा हूँ ना, बिल्कुल बेसिक बता रहा हूँ, आराम से कोई भी बंदा सीख सकता है। जो बिल्कुल शुरुआती दिनों में कंप्यूटर सीख रहा है ना, वो बिल्कुल आराम से सीख सकता है इसको, जिस तरीके से मैं आपको समझा रहा हूँ। इसके बाद देखिए क्या करना है, अभी आपको जो है यहाँ तक तो हमने सीख लिया। अभी जो है हमने जी इसी उंगली से जी को भी प्रेस करना है और इसी उंगली से टी को भी प्रेस करना है। देखिए हमको इस तरीके से लेके जाना है, फिर यहाँ पर ला कर रख देना है, इस तरीके से लेके जाना है, यहाँ पर ला कर रख देना है। तो हमको इसको प्रेस करने के बाद फिर लाके होम रो पे ही हमको रख देना है। इसी तरीके से देखिए यहाँ पर इससे प्रेस करना है, इससे प्रेस करना है, इसको इससे यहाँ पर, इससे यहाँ पर जो है, ठीक है। ये सारी चीज़ें भी हमने प्रेस कर ली। अब जो है अगर इसको प्रेस करना होगा तो हम लोग जो है थोड़ा सा उंगली इस तरह से फैलाते हैं, इसको प्रेस करते हैं, इसके बाद दोबारा से आकर के हमारी उंगलियाँ इसी पे मुड़ जाती है। तो हमने जो है टॉप रो भी समझ लिया। अब आपको क्या करना है, अब बॉटम रो पे आना है, नीचे की साइड में, ठीक है। लोअर रो भी बोल सकते हो और बॉटम रो भी बोल सकते हो। अभी यहाँ पर आपको क्या कैसे प्रेस करना है, आपको होम रो पे हमेशा रहना है। ये जो इंडिकेट कर रही है, ये जो इस बटन पे जो थोड़ा थोड़ा लकीर सा इंडिकेट कर रही है ना, ये इसीलिए दी गई है कि जब आप इस तरीके से ऊपर की साइड में प्रेस करो तो नीचे की साइड में आने के बाद ये लग जाए कि हाँ अभी हम लोग जो है होम रो पे आ गए हैं। क्योंकि जब अभी तो आप शुरुआती दिनों में सीख रहे हो तो आपको जो है इसमें कीबोर्ड में थोड़ा बहुत देख लेना है कि कहाँ पर कौन सी की है। लेकिन आप जब 2, 4, 10 दिन तक प्रैक्टिस कर लोगे ना तो आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है। मतलब दिमाग में रखना पड़ेगा कि अभी हम कौन सी की को प्रेस करें। तो आप इस पर ताकोगे नहीं, मतलब इस पर देखोगे नहीं, तो इसकी इस कंडीशन में क्या होगा, जब आप कीबोर्ड में मतलब कंप्यूटर में देखोगे तो उसके बाद जब हम ऐसे करके ऐसे आएंगे तो हमको ये लग जाएगा, यहाँ पर ये जब दरदराने लगेगा तो हमको लग जाएगा कि हाँ अब हम लोग जो है होम रो पे आ गए हैं। तो ये इसीलिए दी गई है, ठीक है। अब बात करते हैं बॉटम रो के बारे में। तो बॉटम रो में देखिए आपको जो है इस उंगली से इसको प्रेस करना होता है, आपको नीचे की साइड में आना है, ठीक है। फिर यहाँ जाना है, फिर नीचे की साइड में इसको प्रेस कर देना है, फिर इसको इस तरीके से प्रेस करना है और इससे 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 और तर्जनी उंगली से ये जेड वाला प्रेस करना है, ठीक है। और इससे जो है हम लोग इसको प्रेस करेंगे और इससे इससे भी प्रेस कर सकते हो, इससे इससे भी। ये दोनों सुविधाएं देखिए बिल्कुल मिडिल में है। अभी देखिए बिल्कुल मिडिल में है। अगर आपको इससे सुविधा हो रही है इसको प्रेस करने में तो इस तरीके से प्रेस कर दिए। इससे रही बात मेरी तो मैं इससे भी प्रेस कर देता हूँ, इससे भी प्रेस कर देता हूँ, दोनों से मैं कर सकता हूँ, मुझे आसानी हो जाती है। जब आप थोड़ा सा typing करने लगोगे ना तो आपको भी बहुत ईजी लगेगा। आप इधर से भी इधर इसको प्रेस कर सकते हो, इधर से बिल्कुल बीच में आप देख सकते हो, ठीक है। और ये आप ये बीच में तो इसको आप इससे दोनों से भी प्रेस कर सकते हो, आपकी सुविधा अनुसार है, आप चाहे जिससे प्रेस करो। लेकिन ये नहीं कि आप इससे भी इससे प्रेस करने लगो तो थोड़ा सा डिस्टर्ब हो जाएगा, यहाँ से तो उतना डिस्टर्ब नहीं हो रहा, ठीक है। और इससे जो है ये वाली उंगली से एन प्रेस करना है, इस वाली से एम प्रेस करना है, इस वाली से जो है ये जो है कॉमा प्रेस करना है और इससे फुल स्टॉप, ठीक है। कुछ इस तरीके से देखिए एन एम, इसके बाद ये कॉमा, इसके बाद फुल स्टॉप। मैं उठा के दिखा रहा हूँ, लेकिन मैं अगर प्रेस करता हूँ तो इस तरीके से, फिर इस तरीके से, फिर इस तरीके से, फिर इस तरीके से ला करके इस पर रख देता हूँ, ठीक है। इतना समझ में आया आपको? आपको अपनी उंगलियों को होम रो पर रखना है, इतना समझ में आया। इसी को जो है ऊपर की साइड में भी लेके जाना है इसी तरीके से और इस तरीके से, ठीक है। और इससे ये प्रेस करना है, इससे ये प्रेस करना है, इससे ये प्रेस करना है, इससे ये प्रेस करना है और इससे जो है ये भी प्रेस कर सकते हो, ये भी। अभी देखिए यहाँ से तो हमने इसको डिवाइड कर दिया है, ये वाला इस साइड में आ गया है और ये वाला इस साइड में आ गया, ठीक है।
अभी जो है ये जो इतना इधर है ना, हमको इस उंगली इन हाथ से प्रेस करना होता है। यहाँ से लेकर के इतना इतना हमको जो है इस हाथ से हैंडल करना होता है और यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो है इस हाथ से हैंडल करना होता है। करना कैसे है, आपको होम रो पे ही रखना है, ठीक है। और अगर 7 प्रेस करना है तो आपको इस तरीके से लेके जाना है, फिर यहाँ पर रख देना है, फिर इस तरीके से लेके जाना है, फिर यहाँ पर रख देना है। 8 9 0। और अगर ये बैक स्पेस दबाना हो ना तो आपको उंगलियां इसी पे रख दी हैं और इसके बाद यहाँ बैक स्पेस दबा करके फिर यहाँ लेके चलाना है, फिर बैक स्पेस दबाना है, फिर यहाँ लेके चले आना है, फिर बैक स्पेस, फिर इसी तरीके से इंटर, इधर शिफ्ट, ठीक है। और इधर भी आपको टैब की प्रेस करना है तो टैब की प्रेस करिए, यहाँ पर रख दीजिए, टैब की प्रेस करिए यहाँ पर। अगर 1 प्रेस करना है तो ये इसी वाली उंगली से 1 भी होगा और 2 तो इससे होगा, 3 जो है इससे होगा, 4 जो है इससे होगा और 5 भी इससे होगा, ठीक है। 6 भी आप इससे प्रेस करोगे क्योंकि ये बिल्कुल नज़दीक आ जा रहा है, ठीक है। लेकिन देखिए आप ऊपर वाले बटन्स में जो है अगर आप इससे प्रेस करते हो एक ही उंगली से तीनों तो वो चल जाएगा, लेकिन आपको इससे जो है अलग अलग प्रेस करना है, ठीक है। अब जब इसमें आप typing करना स्टार्ट कर दोगे ना तो कुछ दिन तक जब आप जो है इसकी प्रैक्टिस करोगे ना तो आपको एक आदत सी बन जाएगी, आप फटाक से जो है सारी चीज़ों को प्रेस करने लगोगे। स्पेस तो मैंने बता ही दिया कि आपको अंगूठे से इस तरीके से बार बार जो है बस स्पेस एक ही अंगूठे से दबाना है, ठीक है। जब आप कोई बटन इस तरीके से प्रेस करें तो इसके बाद इस तरह से स्पेस मार देना है, फिर जो है इस तरीके से करने के बाद फिर इस तरीके से स्पेस मार देना है, इधर दबाने के बाद फिर इस तरीके से स्पेस। इस अंगूठे का आपको ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना है, ठीक है। अभी देखिए अब इतना समझ में आया आपको जो है दोबारा से मैं समझा देता हूँ। सबसे पहले तो आपको अपनी 4 उंगलियाँ इस पर रखनी है, ASDF पे ये दोनों छोड़ देना है और JKL semi colon पे रख देना है आपको ये 4 उंगलियाँ और ये 4 उंगलियाँ इधर, ठीक है। इसके बाद जो है आपको इसकी प्रैक्टिस करनी है। इसकी प्रैक्टिस कैसे करनी है वो लोग हम लोग जो है अगली वीडियो में यानी अगले पार्ट में बात करेंगे। फिलहाल मैं आपको इसका इंटरफेस समझा रहा हूँ कि किस उंगली से किसको जो है हमको प्रेस करना होता है, ठीक है। अभी जो है यहाँ पर आपको इस उंगली का और इस उंगली का ज़्यादातर ध्यान देना है कि क्योंकि ये दोनों उंगलियाँ ना बिल्कुल ज़्यादातर जो है ज़्यादा बटन्स को इनसे जो है दबाना होता है, क्योंकि जब हम यहाँ पे जाते हैं ना इस उंगली से हमको प्लस ये और ये इस तरीके से ये कंट्रोल के साथ ये सब बटन हमको जो है इसी उंगली से दबाना होता है, कुछ इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से, या फिर इस तरीके से, इस तरीके से, ठीक है। और इस वाले बटन से भी हम लोग जो है देखिए यहाँ से तो इतना हैंडल करते ही हैं, लेकिन ये शिफ्ट, कैप्स लॉक, टैब ये भी हम लोग जो है इसी जो है उंगली से इसी इन सब बटन्स को दबाते हैं। तो अभी आपको समझ में आ रहा होगा किस तरीके से दबाना है। तो चलिए थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ कि आज आपको किस चीज़ की प्रैक्टिस करनी है। आपको जो है वर्ड पैड चालू करना है। मैंने पिछली वीडियोज़ में बताया था कि वर्ड पैड में क्यों आपको typing करनी है, थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। देखिए वर्ड पैड में इसलिए typing करनी है क्योंकि वर्ड पैड में अलाइनमेंट का ऑप्शन मिल जाता है, फॉन्ट स्टाइल का ऑप्शन मिल जाता है, नोट पैड में वो आपको नहीं मिलता, ठीक है। आप थोड़ा सा फॉन्ट स्टाइलिश रख करके वहाँ पर typing कर सकते हो। वहीं पर सामने ही आपको फॉन्ट को इंक्रीज़ करने का यानी फ़ॉन्ट बड़ा छोटा करने का ऑप्शन मिल जाता है, वो काफ़ी सुविधा है। थोड़ा सा बड़ा करके फ़ॉन्ट को अगर आप टाइप करोगे तो देखने में आसानी रहेगी। इसीलिए जो मैंने कहा था नोटपैड में उतना आपको अच्छा नहीं लगेगा। अगर आप करना चाहो तो नोटपैड में कर सकते हो, वो भी आसान है, लेकिन आप वर्ड पैड में करोगे तो और आसान है। अब मैंने MS word में क्यों नहीं कहा, MS word में इसलिए आपको typing करने के लिए मैंने नहीं कहा क्योंकि MS word में जो है आप डिजाइनिंग भी बना सकते हो। अगर आप में से कुछ लोग ऐसे होंगे जो थोड़ा बहुत डिजाइनिंग के बारे में उसमें जानते होंगे तो वो लगेंगे डिजाइनिंग बनाने, तो ऐसे में आपकी जो है typing जो है ना वो थोड़ी सी बिगड़ जाएगी। आप जो है typing करने जाओगे तो सोचोगे वहाँ से थोड़ा सा और स्टाइलिश कुछ ले लिया जाए तो उसको लगोगे बनाने। तो वर्ड पैड में वैसी सुविधा है ये नहीं है कि आपको जो है कुछ डिजाइनिंग बनाने का सुविधा मिले। तो आप जब वर्ड पैड में typing करोगे तो आपकी typing speed जो है बढ़ेगी। क्यों बढ़ेगी? क्योंकि वहाँ पर जो है सिर्फ और सिर्फ आप typing करोगे, आपका ध्यान जो है सिर्फ typing करने में होगा। तो मेरे सजेशन से मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप जो है MS word में बिल्कुल मत करिए या फिर नोट पैड में बिल्कुल मत करिए, लेकिन मैं ये सजेस्ट कर रहा हूँ कि अगर आपको typing सीखनी है ना तो आप वर्ड पैड में करिए। मेरे ख्याल से वर्ड पैड काफ़ी बेस्ट है और जब मैंने typing सीखी थी तो वर्ड पैड में ही सीखी थी, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ। और आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे भी हैं जो है typing मास्टर में typing करना स्टार्ट कर देते हैं। तो आपको ना ही ऑनलाइन जा कर के कोई भी वेबसाइट पे typing का स्पीड चेक करना है, अभी बिल्कुल भी नहीं करना। आपको अभी बेसिक चीज़ें सीखनी है जो मैंने आपको बताई है। आपको जो है ऑनलाइन जा कर के टाइपिंग मास्टर पे भी typing नहीं करनी है, ना ही ऑनलाइन किसी वेबसाइट पे भी typing की स्पीड चेक करनी है। अभी आपको जो है 10 से 15 दिन तक यही बेसिक चीज़ें सीखनी है। अभी मैंने इसका पूरा इंटरफेस बताया है कि किस उंगली से किसको दबाना है। अब जो है मैं अगली वीडियो में बताऊंगा कि आपको प्रैक्टिस कैसे करनी है, ये होम रो की प्रैक्टिस कैसे करनी है, इसके बाद जो है टॉप रो की प्रैक्टिस कैसे करनी है, इसके बाद जो है बॉटम रो की प्रैक्टिस कैसे करनी है। 3 वीडियो में हम लोग तीनों के बारे में सीखेंगे और नेक्स्ट वीडियो जो चौथा वीडियो आएगा उसके अंदर मैं आपको बताऊंगा इन सभी की प्रैक्टिस कैसे करनी है। ये जो यहाँ से लेकर के यहाँ तक बटन है ना, इन सभी को आप कैसे करोगे। जब आप बारी बारी से इसको प्रैक्टिस कर लोगे, ऊपर की कीज़ को प्रैक्टिस कर लोगे, यहाँ की कीज़ को प्रैक्टिस कर लोगे, तो आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि यार मतलब इस उंगली से दबाने से ये वाला दब रहा है, ठीक है, ये वाला हो जा रहा है। तो आपके दिमाग में कुछ चीज़ें बैठ जाएंगी। तब हम लोग जो है एक ही साथ सभी को कैसे दबाते हैं मैं आपको typing करके भी दिखाऊंगा कि किस तरीके से आप जो है typing करोगे। तो देखिए वीडियो काफ़ी बड़ा हो गया है और ये वीडियो मैं बहुत छोटा बनाने की कोशिश कर रहा था लेकिन फिर भी काफ़ी बड़ा हो गया है। तो चलिए मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में। होम रो की जानकारी मैं आपको उसके अंदर बताऊंगा। जानकारी तो मैंने बता ही दी है कैसे आपको इसको जो है मतलब वहाँ पर typing करनी है पूरा, उस पर भी डेस्कटॉप पे भी दिखाऊंगा, यानी स्क्रीन रिकॉर्डिंग में भी दिखाऊंगा कि देखिए इस तरीके से typing करनी है। और यहाँ पर भी साथ में जो है ये जिस तरीके से मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ यहाँ पर ये भी स्क्रीन पर चलेगा और वो भी चलेगा। बिल्कुल आसान तरीके से हम लोग सीखेंगे, घबराइए मत, बिल्कुल आराम आराम से मैं आपको पूरा typing सिखा दूंगा। बस आप मेरे साथ वीडियो में बने रहा करिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दिया करिए और चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब वगैरह कर लीजिए। अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करा करो ताकि उनका भी भाई फ़ायदा हो सके। और मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।